एसी ही spirited आवाजे कुछ और जिनमें ऐसा ही जोश उमंग उत्सहा है हमारे student leaders जो कि इस समय वंच बर हमारे साथ विराजमान हैं हम आवाज देंगे अक्षद गांदी जो कि गुजरात से आते हैं और engineering के student हैं यहां उन्हें हम आवंतृत करते हैं वो आएं और आज के विशे पर अपने विचार रखें नमस्का हिंदुस्तान नमस्कार महराश्ट्र नमस्कार पुने आज या ठीकानी मला खुब जब इमान वाट तोई कि जा मातित्मी उबाहे ती माती भारत रत्रत बाबासाहिब अंबेड कर समाच सुदारक महात्मा फूले यांसर्ख्या ठोर दे इस देश में लोगों को ही अपने आपको पिछडा सिद्ध करने की होड लगी हो मैं आप से पूछना चाहता हूं मित्रो क्या वो देश आगे बढ़ सकता है नहीं जहेन में ये सवाल बार बार आता है कि जो देश 300 साल बाद आजादी की सांस ले पाया आज 70 साल के बाद भ लेकिन राजणाई त descriptions कारणों से इस अवदी को आगे बढ़ाया गया ऑ आज और आज इयारक्षण एक सियासी खिलोना बन चुका है दोस्तों सियासी खिलोना बन चुका है और यही सियासी स्वार्थ के लिए जात्पात के हथी अरसे लोगों समाज को बाटने वाले लोग मेरे गुजरात में कोई अपनी संपन्न जाती के लिए आरक्षण मांग रहा है याद दिलादू दोस्तों बगत से सिफ तेईस साल में देश के लिए शहीद हो गए थे वो एक जट सीख थे अखंड भरत के निर्माता सरदार वाल लबबाई खुद पटेल थे यदि वे आरक्षण मांगने निकल गए होते तो आज भी ये तेश अंग्रेजों का मुटाज होता दोस्तों जिस तेश का समविदान धर्म निर्पेक्ष होने का दावा करता है उस तेश में बढ़ता हुआ जातीगत आरक्षण उसकी समविदान की वईद्यता पर प्रशन उठाता है समानता के नाम पर ये आरक्षण की बात आसमानता की आग में घी डालने जैसी है दोस्तों जिस पे राज नहीं तीक रोटिया से की जाती है अगर इस अरक्षन की विवस्ता को जड़ मूड से मिटाना है तो समाज के सभी वर्गों को पढ़ने का और रोजगर करने का समान अफसर प्रदान करना होगा और इस मैंसी भारत सरकार नहीं बलकि आज तक की अरक्षन की विवस्ता से लभनवित होने वाली पिछडे जाती की संपन प्रजा भी सहाई यह बन सकती है यदि वे अपने ही गाव के एक गरीब पिडित बच्चे को पढ़ा कर मुक्यधारा में लेकर आए तो देखते ही देखते हिंदुस्तान का हुलिया बदल जाएगा दोस्तों और फिर भी अगर आरक्षण की जरूरत पड़ी तो वह आर्थिक आधार पर होना चाहिए क्यूंकि गरीबी जब जाती देख कर नहीं आती तो यह आरक्षण जाती के आधार पर क्यों? दोस्तों उची डाली को छूने के लिए हमें उपर उठना चाहिए ना कि उस डाली को ही जुका देना चाहिए ठीक उसी तरह ठीक उसी तरह कमजोर को योग्या बनाकर उसे कारिया सौपना चाहिए ना कि उसे आरक्षण देकर कारिया को ही जुका देना चाहिए जहन बहुत बहुत शुक्रिया अक्षद गांधी ने अपनी बात रखी रेजर्वेशन के खिलाफ बहुत बहुत स्वागत है आपका यहाँ पर अभिनंदन करेंगे जोड़दार तालियों के साथ अक्षद गांधी तो युवा चाद्वर ने रखेंगे